इन तीन वर्गों में विभाजित करते हैं। पहला है बाल आयु वर्ग, जिसके अंतर्गत हम शून्य से चौदह वर्ष के बच्चों को रखते हैं या लोगों को रखते हैं। दूसरा आयु वर्ग है आपका युवा आयु वर्ग या वयस्क आयु वर्ग, और इसके अंतर्गत हम पंद्रह से साठ आयु वर्ग या पैंसठ आयु वर्ग के लोगों को रखते हैं। और तीसरा जो है वो आपका वृद्ध आयु वर्ग है, इसके अंतर्गत हम साठ या पैंसठ साल से अधिक लोगों को इसके अंतर्गत रखते हैं। अब जहाँ पर हम देखेंगे कि साठ से अधिक आयु वर्ग या वृद्ध आयु वर्ग की जनसंख्या अधिक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जनसंख्या पूरी तरह से एक आश्रित जनसंख्या है और इनके स्वास्थ्य पर या इससे इनसे संबंधित मतलब इनका हम कहें कि राष्ट्र के विकास कार्यों में किसी भी प्रकार की कोई भागीदारी नहीं होगी और इसके साथ ही साथ ये जनसंख्या पूरी तरह से डिपेंडेंट होती है दूसरों पर, हाँ, चाहे वो युवा वायु आयु वर्ग हो या आ, हमने कहा कि बाल आयु वर्ग में भी जो उस आयु वर्ग की उच्चतम सीमा के आ, लोग हैं उन पर। तो आ, हम देखते हैं कि आ, पूरे देश में ये जो तीन हैं, आ, तीन आयु वर्ग के लोगों की हमने बात की और आ, इसमें हम इन आयु वर्गों आ, इन आयु वर्ग की जनसंख्या में भी पुरुष और महिलाओं की संख्या जो है आ, दोनों ही आ, मिक्स होती है या मिली हुई होती है। इस हम चाहे शून्य से चौदह वर्ष के आयु वर्ग के लोगों की बात करें या पंद्रह से साठ और पैंसठ या साठ और पैंसठ से अधिक, इन तीनों ही आयु वर्गों में कुछ महिलाएँ होंगी और कुछ जो हैं वो पुरुष होंगे। तो जब हम आ, सभी इन सभी आयु वर्ग के लोगों और इसमें आ, लिंग संरचना का आ, प्रदर्शन करते हैं ग्राफ के माध्यम से, तो हम इसे आयु लिंग पिरामिड कहते हैं। आपके सामने ये ये ग्राफ नज़र आ रहा होगा जो पिरामिड के आकार का है। अब यहाँ पर आप यहाँ ये देखेंगे कि ये भी एक्स और वाई एक्सेस से इसको दिखाया गया है, जिसमें वाई एक्सेस या ऊर्ध्वाधर अक्ष पर हम जनसंख्या मतलब महिलाओं या पुरुषों की संख्या को दिखा रहे हैं और नीचे एक्स एक्सिस में या क्षैतिज अक्ष पर हम विभिन्न आयु वर्ग को दिखला रहे हैं। और हमेशा ही जो ये जनसंख्या लिंग पिरामिड जो बनाया जाता है या हम जिसे आयु लिंग पिरामिड कहते हैं, इस पिरामिड में लेफ्ट हैंड साइड पे या बाएं हाथ की तरफ जो है वो पुरुषों को प्रदर्शित किया जाता है और राइट हैंड साइड या दाएं हाथ की तरफ जो है वो महिलाओं की संख्या को प्रदर्शित किया जाता है। चूँकि ये ग्राफ या डायग्राम जो है वो पिरामिड के आकार का नज़र आता है, इसीलिए हम इसे आयु लिंग पिरामिड भी कहते हैं। और किसी भी देश या समाज की जनसंख्या के अंतर्गत जब हम, हमें आयु वर्ग और लिंग दोनों को दिखाना होता है तो हम इस ग्राफ के माध्यम से ही उसका प्रदर्शन करते हैं। तो ये जो पिरामिड होते हैं ये भी इसकी तीन हम अवस्थाएं देखते हैं, या हम कहें कि विश्व के विभिन्न देशों में इसकी तीन अवस्थाएं जो है वो देखने को मिलती है, जिसमें पहला है आपका विस्तारित जनसंख्या। विस्तारित जनसंख्या आपके सामने ये एक ग्राफ नज़र आ रहा होगा और ये नाइजीरिया का आयु लिंग पिरामिड है। नाइजीरिया देश, अफ्रीका का जो एक देश है नाइजीरिया, जहाँ पर हम, हमने भी देखा था कि सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर देखने को मिलती है। तो यहाँ का आपको आयु लिंग पिरामिड नज़र आ रहा होगा। ये आ, विस्तारित जनसंख्या का सूचक है। आप देख पा रहे होंगे, यदि हम आ, इसी पिरामिड को यहाँ पर एक इजी तरीके से बनाएं तो आ, इसकी जो संरचना है ये आपके सामने ये एक ट्रायंगल दिख रहा होगा जिसे हम त्रिभुज कहते हैं। इस आकार का ये है। इस त्रिभुज का जो आधार होता है वो क्या होता है, चौड़ा होता है और शीर्ष जो है वो नुकीला है ना, मतलब बहुत ही आ, सकरा होता है। तो यहाँ ये बता रहा है कि आ, जो आधार चौड़ा है, अधिक विस्तृत है, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जन्म दर अधिक है, बाल आयु वर्ग की संख्या हमको यहाँ पर अधिक नजर आ रही है, इसका मतलब है यहाँ पर जन्म दर अधिक है। लेकिन इसका शीर्ष जो है वो बहुत ही नुकीला या बहुत ही पतला नजर आ रहा है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आ, हम वृद्धायु वर्ग और उसके बाद की बात कर रहे हैं तो मृत्यु दर जो है वो बहुत कम देखने को मिल रही है। तो इसी कारण से आ, इसे एक ट्रायंगुलर शेप हम कह सकते हैं या त्रिभुजाकार आकृति होती है और ये जो पिरामिड की आकृति है वो विस्तारित जनसंख्या को प्रदर्शित करती है। अब इस विस्तारित जनसंख्या में हम देखें तो नाइजीरिया का तो आपके सामने ये ग्राफ आपको नज़र आ ही रहा है और इसके साथ ही साथ बांग्लादेश और मैक्सिको जैसे जो और कम विकसित देश हैं इनकी भी आकृति जो है वो पिरामिड की इसी अवस्था में देखने को मिलेगी। इसके बाद दूसरा हम देखते हैं स्थिर जनसंख्या। स्थिर जनसंख्या जो है, ये इसका जो त्रिभुज है या हम कहें कि स्थिर जनसंख्या का जो पिरामिड है, ये आपको बेल शेप्ड में या घंटी के आकार में नज़र आ रहा होगा, जहाँ पर इसका जो शीर्ष और आधार दोनों ही कम विस्तृत हैं और बीच का जो है इसमें यहाँ पर विस्तार जो है इस पिरामिड का अधिक देखने को मिल रहा है, अधिक चौड़ा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर युवा वर्ग जो है वो अधिक है और चूँकि आधार भी इसका कम चौड़ा है और शीर्ष भी कम चौड़ा है तो इसका मतलब आप क्या समझ रहे होंगे कि यहाँ पर जन्म दर भी निम्न है और मृत्यु दर भी निम्न है। इसका मतलब यहाँ पर जनसंख्या जो है वो स्थिर जनसंख्या की अवस्था में है। और आपके सामने ये जो डायग्राम आयु लिंग पिरामिड का नज़र आ रहा है, ये ऑस्ट्रेलिया का है और इसका मतलब हम समझ सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया देश जो है वो इसी स्थिर जनसंख्या की अवस्था में है, जहाँ पर जन्म दर और मृत्यु दर जो है वो दोनों ही कम मिलती है। इसके बाद हम देखते हैं हाँ यहाँ पर अगला जो पिरामिड है, आयु लिंग पिरामिड, ये आपको जापान देश का नज़र आ रहा होगा और इसकी जो आकृति है ये शुंडाकार हम कह सकते हैं और ये घटती हुई जनसंख्या को प्रदर्शित करता है। घटती हुई जनसंख्या को मतलब हम यहाँ पर देख रहे हैं इसका आधार भी बहुत ही नुकीला या बहुत कम चौड़ाई वाला है। आ, इसका मतलब या तो यहाँ पर जनसंख्या जो है स्थिर है या इसकी वृद्धि दर बहुत ही कम और कई बार आपको ये ऋणात्मक मतलब घटती हुई जनसंख्या वृद्धि के रूप में भी देखने को मिलेगी। और साथ ही यहाँ पर मृत्यु दर भी बहुत ही निम्न है क्योंकि इसका शीर्ष जो है वो एकदम नुकीला है। तो किसी भी आयु और लिंग पिरामिड को देखकर हम ये पता लगा सकते हैं कि वहाँ पर जनसंख्या की क्या स्थिति है। जनसंख्या में मतलब आ, महिलाओं और पुरुषों की स्थिति का तो पता लगाएँगे ही लगाएँगे और साथ ही साथ हम देखेंगे कि वहाँ पर आ, किस आयु वर्ग की जनसंख्या जो है वो कम है, ज़्यादा है, जन्म दर और मृत्यु दर की क्या स्थिति है। तो ये हो गई बात आपकी आयु संरचना या आयु लिंग पिरामिड की। और हमने इस पिरामिड के अलग-अलग प्रकार भी देखे। इसके अंतर्गत बच्चों आपको बोर्ड परीक्षा के हिसाब से छोटे प्रश्नों में पूछा जा सकता है कि स्थिर जनसंख्या क्या है, घटती जनसंख्या पिरामिड क्या होता है या विस्तारित जनसंख्या पिरामिड क्या है। तो इसमें आपको देशों के उदाहरण देते हुए उस पिरामिड का जो ग्राफ है वो बनाते हुए आपको उसको एक्सप्लेन करना है। या आपको सामान्य रूप में भी पूछा जा सकता है एक बड़े प्रश्न के रूप में कि आयु लिंग पिरामिड क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो अभी जो हमने ये देखा कि विस्तारित जनसंख्या, साथ ही स्थिर जनसंख्या और घटती जनसंख्या पिरामिड का जो आकार है, इस ग्राफ के माध्यम से तो हमने इसको समझा ही और अलग से भी हमने इसको चित्र के माध्यम से, डायग्राम के माध्यम से समझा है। तो बेहतर होगा कि इस ग्राफ के द्वारा ही आप उत्तर लिखकर अपने आंसर को जो है वो पूरा एक्सप्लेन करते हुए रिप्रेजेंट करें। बच्चों, अब मैं आपको फिर से इन्हीं व्यक्तियों के समूह के बारे में एक बार फिर से चर्चा करना चाहूँगी, क्योंकि जो जनसंख्या संगठन की या जनसंख्या की जो अगली विशेषता है, जिसके संदर्भ में जो हम बात करेंगे ग्रामीण नगरीय संगठन या ग्रामीण नगरीय जनसंख्या, तो वो भी आपको स्पष्ट रूप से इस पिक्चर में नज़र आ रही होगी कि कुछ इस पिक्चर में, इस चित्र के माध्यम से कुछ जो हैं वो आपको ग्रामीण लोग नज़र आ रहे होंगे और कुछ नगरीय या शहरी लोग भी नज़र आ रहे होंगे। तो अभी मैंने बात की कि ग्रामीण लोग और शहरी लोग, तो क्या मतलब है, हम किन्हें ग्रामीण कहेंगे और किन्हें शहरी करें, शहरी कहेंगे या नगरीय लोग कहेंगे, या गांव और नगर क्या है। तो ये जो दो शब्द हैं गांव और नगर, जैसे ही मैं अभी इस संदर्भ में आपसे बात करती हूँ तो शायद आपकी कल्पना में, आपके इमेजिनेशन में ये बात आ रही होगी कि जैसे ही हम गांव कहते हैं तो वहाँ पर लगभग कच्चे मकान, सकरी गलियाँ या हम कहें कि जीवन स्तर की कमी, जिसमें हम परिवहन के साधनों की कमी की बात कर सकते हैं, स्वास्थ्य या चिकित्सा संबंधी सेवाओं की कमी की बात कर सकते हैं, शिक्षा की कमी की बात कर सकते हैं, तो ये सभी सुविधाएं वहाँ पर आपको नज़र नहीं आएंगी। लेकिन अगर हम शहरी क्षेत्र की बात करते हैं तो शहरी क्षेत्र, शहर या नगर कहते ही हमारे दिमाग में ये बात आ जाती है कि जहाँ पर ऊंची-ऊंची बहुमंजिला इमारतें, पक्की सड़कें और साथ ही हायर एजुकेशन मतलब उच्च शिक्षा के नए-नए जो आयाम हैं और साथ ही साथ स्वास्थ्य से संबंधित जो अलग-अलग प्रकार की सभी सुविधाएं भी जो हैं वो आपको वहाँ पर नज़र आएंगी। या मैं कहूँ कि सीधे-सीधे जो तृतीयक और चतुर्थक जो वाणिज्य या सेवाओं की हम बात करें तो ये सभी इनसे संबंधित जो हैं वो आपको शहरों में नज़र आएँगे। और हम प्राथमिक क्रियाओं की बात करें, जैसे जो सीधे प्रकृति से जुड़े हुए हैं, फिर हम बात कर लें कृषि की, पशुपालन की, मछली पालन की, लकड़ी काटने से संबंधित, चारागाह से संबंधित, तो ये सभी जो कार्य हैं वो आपको एक ग्रामीण क्षेत्र या ग्रामीण एरिया में जो है वो नज़र आएँगे। तो ऐसा क्षेत्र ग्रामीण क्षेत्र कहलाएगा और वहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं उसे हम ग्रामीण जनसंख्या कहेंगे। और जहाँ पर हम सभी सुविधाओं से संपन्न क्षेत्र हमने बात की थी, जहाँ पर आपको वाणिज्य और सेवा से संबंधित जो कार्य देखने को मिलेंगे उसे हम शहर, नगर और वहाँ पर रहने वाले लोगों को शहरी या नगरीय जनसंख्या कहेंगे। यदि हम विश्व के संदर्भ में बात करें तो जो विकसित देश हैं, विकसित देश मतलब जैसे यूरोप, पश्चिमी यूरोप के जितने भी देश हैं या कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका की हम बात करें तो वहाँ पर देखेंगे कि शहरों की संख्या या नगरों की संख्या तो हमको अधिक देखने को मिलती ही है, क्योंकि वहाँ पर औद्योगिकरण से संबंधित, नगरीकरण से संबंधित या फिर सेवाओं का विस्तार जो है वो बहुत अधिक तेज़ी से हुआ है। और अगर हम विकासशील देश की बात करें और स्पेशली जो एशिया के जो देश हैं तो वहाँ पर भी हम देखेंगे तो वहाँ पर हमको ग्रामीण जनसंख्या या ग्रामीण क्षेत्र जो है वो बहुत अधिक देखने को मिलते हैं। हाँ, अब इस संदर्भ में भी हम बात करते हैं कि ग्रामीण और नगरीय संगठन में भी जो जनसंख्या निवास करती है वहाँ पर पुरुष भी होंगे और महिलाएँ भी होंगी। तो अभी हमने देखा था ना कि यूरोप की हमने बात की, तो वहाँ हम देखते हैं कि यूरोप में गाँव में पुरुष अधिक मिलते हैं और महिलाएँ कम, और नगरीय क्षेत्रों में जो है वो महिलाओं की संख्या अधिक मिलती है और पुरुषों की कम। कारण क्या है कि वहाँ पर क्योंकि हम जो सामान्य रूप में बात करते हैं और हम नगरीय क्षेत्र की या हम अभी अपने भारत देश की ही बात करें, अपने छत्तीसगढ़ और छत्तीसगढ़ के किसी भी शहर की बात करें, तो ये तो हमको सुनने में थोड़ा अटपटा लगेगा कि शहरों में महिलाओं की संख्या अधिक और ग्रामीण में पुरुषों की अधिक, क्योंकि हम तो अपने यहाँ देखते हैं कि नगरों में हमें पुरुषों की संख्या अधिक मिलती है। क्यों? क्योंकि हमारा समाज, मैं फिर से कहूँगी, एक पुरुष प्रधान समाज है, तो रोजगार की तलाश में या काम की तलाश में पुरुष ही जो हैं वो गाँव से नगर की तरफ, शहरों की तरफ जो है वो प्रवास करते हैं और फिर गाँव में घरों में महिलाएँ ही जो है वो शेष रह जाती हैं।
लेकिन हम यूरोप और ऐसे ही जो विकसित देशों की बात करेंगे तो वहाँ पर देखते हैं कि वहाँ जो कृषि कार्य भी किया जाता है वो पूरी तरह से मशीनीकृत है। हाँ, तो मशीनीकृत हो जाने के कारण वो एक पुरुष प्रधान कार्य है। तो वहाँ पर गांवों में चूँकि हमें पता है कि कृषि जो है वो एक प्राथमिक कार्य के रूप में किया जाता है, तो वहाँ हमें पुरुषों की संख्या जो है वो अधिक देखने को मिलती है। और चूँकि उन देशों में महिलाओं की बहुत अच्छी स्थिति है और इस अच्छी स्थिति के ही कारण जितनी भी महिलाएँ हैं वो रोजगार, क्योंकि रोजगार के ऑप्शन वहाँ बहुत ज़्यादा मिलते हैं नगरों में, तो और साथ ही साथ उनकी सामाजिक और आर्थिक स्थिति भी जो है वो बहुत अच्छी होती है और वहाँ महिलाओं को भी बहुत अच्छे से शिक्षित किया जाता है। तो ये जो है वो प्रमुख कारण है जो वहाँ पर नगरों में या शहरों में महिलाओं की संख्या को बढ़ावा देने के कारक है या कारण है। और इसी कारण से हमें इन देशों में नगरों में या शहरों में महिलाओं की संख्या अधिक मिलती है और गांवों में पुरुषों की अधिक मिलती है। वहीं जैसे हमने बात की कि एशिया की, तो एशिया में हम क्या देखेंगे, चूँकि फिर से पुरुष प्रधान समाज और वहाँ पर कार्य कौन करेगा या सामाजिक और आर्थिक भागीदारी किसकी होगी, पुरुषों की। तो इन सब के कारण पुरुष जो हैं वो क्या करते हैं, नगरों की या शहरों की तरफ प्रवास करते हैं और शेष बची महिलाएँ जो हैं वो गांव में रह जाती हैं, जिसके कारण गांव में महिलाओं की संख्या अधिक मिलती है और शहरों में पुरुषों की जो संख्या है वो अधिक मिलती है। और इसका कारण हम देखेंगे कि वहाँ पर महिलाएँ और ज़्यादातर क्यों नहीं जाना चाहती वहाँ, क्योंकि भाई वहाँ उनको रोजगार के उतने अधिक ऑप्शंस जो हैं वो देखने को नहीं मिलते, आवास की कमी उन्हें नज़र आती है, रहन आवास मिल भी जाए तो उतना अच्छा रहन सहन वहाँ पर नहीं मिल पाएगा। जो एक खुला वातावरण, एक सुरक्षित वातावरण उन्हें गांव में मिलता है वो शहर में वो महसूस नहीं कर पाते। और साथ ही साथ एक जो सुरक्षा का भाव है जो उन्हें अपने गांव में मिलता है वो इसकी कमी उन्हें शहर में नज़र आती है, जिसके कारण नगरों या शहरों में हम देखेंगे कि इन क्षेत्रों या देशों में महिलाओं की संख्या जो है वो कम मिलती है और गांवों में अधिक। और आ, हम अपने भारत देश में देखेंगे कि हाल फिलहाल में ही जो चलाया जा रहा है मनरेगा कार्यक्रम, इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य ही है कि लोगों के प्रवास को रोकना। और इस योजना का उद्देश्य ही है कि लोगों को गांव में ही रोजगार उपलब्ध कराकर उन्हें बाहर की तरफ प्रवास करने से रोकना।
तो ये हो गई बात ग्रामीण नगरीय संगठन की। अब जनसंख्या संगठन की जो अगली विशेषता है साक्षरता, इस पर हम चर्चा करते हैं। मैं फिर से इसी पिक्चर को, इस व्यक्तियों के समूह को लेकर आना चाहूँगी आपके सामने, और इसमें आप देख पा रहे होंगे कि कुछ व्यक्ति जो हैं वो शिक्षित नज़र आ रहे होंगे और कुछ अशिक्षित। तो शिक्षा का तात्पर्य या हम कहें कि शिक्षा से शिक्षित व्यक्ति कह देने से ही हमारे दिमाग में आ जाता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो एक सभ्य समाज का, एक सुसंस्कृत समाज का निर्माण करे, जिसके रहन-सहन का जो स्तर है या हम कहें जिसके विचार जो हैं, जो खुले विचारों का हो, ये प्रभाव पड़ता है शिक्षा का। तो किसी भी देश की जनसंख्या का अध्ययन करने में वहाँ पर उस जनसंख्या का जो साक्षरता का स्तर है उस जनसंख्या में, उसका अध्ययन करना हमारे लिए बहुत ही आवश्यक हो जाता है। और वो इसलिए क्योंकि एक शिक्षित समाज ही एक सभ्य और विकसित समाज का निर्माण कर सकता है। और यदि हम कहें कि हम भाई किसे साक्षर कहेंगे और किसे निरक्षर कहेंगे, तो हमारे भारत में जो सात वर्ष या इससे अधिक उम्र के ऐसे व्यक्ति जो पढ़ने लिखने में सक्षम हो, पढ़ सकते हैं और लिख सकते हैं और इसके साथ ही साथ गणना करने में सक्षम हो, जैसे जो आपकी दैनिक दिनचर्या होती है उसमें आप सब्जी लेने जा रहे हैं, कुछ छोटा-मोटा सामान लेने जा रहे हैं, तो इन सब में वो गणना करने में सक्षम हो, ऐसे व्यक्ति को साक्षर कहा जाता है हमारे भारत देश में। अब साक्षरता का एक महत्वपूर्ण योगदान होता है, ये किसी भी राष्ट्र के सामाजिक और आर्थिक विकास का सूचक होता है। और क्यों सूचक होता है, क्या प्रभाव होता है इसका? क्योंकि कोई समाज या राष्ट्र जितना शिक्षित होगा तो वहाँ पर रहन-सहन के स्तर में सुधार होगा। रहन-सहन के स्तर में सुधार इसलिए होगा कि वो अपने परिवार के लोगों के शिक्षा में तो ध्यान देगा ही, और लोग जितना शिक्षित होंगे रोजगार के अवसर जो हैं वो उतने ही खुलेंगे, आय के सोर्स बढ़ेंगे और वहाँ पर रहन-सहन के स्तर में सुधार होगा। प्रौद्योगिकी का उतना जो है वो विकास किया जाएगा और साथ ही साथ उपयोग भी किया जाएगा। फिर दूसरा हम देखते हैं कि जो समाज, जो राष्ट्र जितना शिक्षित होगा उतना ही वो वहाँ पर रहने वाली जो महिलाएँ हैं उन महिलाओं की सामाजिक स्थिति में भी बहुत अच्छी तरह से विशेष ध्यान देगा और वहाँ की महिलाओं की स्थिति भी जो है वो सुधरेगी या अच्छी स्थिति होगी।
फिर हम देखते हैं कि जो व्यक्ति शिक्षित होगा वो उतना ही ज़्यादा शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए भी प्रयास करेगा, योगदान देगा। तो वहाँ पर शैक्षणिक सुविधाएँ भी जो है वो अच्छी तरह से उपलब्ध हो पाएँगी। और इसके साथ ही साथ इसका एक और महत्वपूर्ण प्रभाव ये होता है कि वहाँ पर जो सामाजिक नीतियाँ चलाई जा रही हैं शासन के द्वारा, जब आप शिक्षित होंगे, पढ़े लिखे होंगे, तभी आप उन शासकीय नीतियों को, सरकार के द्वारा चलाए जा रहे कार्यक्रम को अच्छी तरह से समझ पाएँगे, उसके तात्पर्य समझ पाएँगे और उसका महत्व जो है वो भी समझ पाएँगे। तो ये हो गई साक्षरता की बात। अब इसके बाद जनसंख्या संगठन का एक अन्य महत्वपूर्ण पहलू जो है वो व्यावसायिक संरचना। तो इस व्यावसायिक संरचना या कार्यशील जनसंख्या की जब हम बात करते हैं तो इसमें भी मैं आपका फिर से इसी पिक्चर पर ही ध्यान लाना चाहूँगी। और आपने उस समय देखा था कि और आपने आप इस पिक्चर में देख पा रहे होंगे जो अलग-अलग आयु वर्ग या आयु संरचना वाले लोग यहाँ पर नजर आ रहे हैं। इसके पहले भी हमने अलग-अलग आयु वर्गों पर बात की थी, तो उसमें हमने देखा था इसमें से जो 15 से 60 आयु वर्ग के बीच की जो जनसंख्या है वो आ, इनकी जो भूमिका होती है वो व्यावसायिक संरचना में महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि यही एक आयु वर्ग है जो कार्यशील जनसंख्या के अंतर्गत आता है। 15 से उनसठ या हम कहें 15 से 60 से 65 के बीच की जो आयु वर्ग की जनसंख्या है। और बाकी जो होते हैं, चाहे हम बाल आयु वर्ग की बात करें या हम बात कर लें वृद्ध आयु वर्ग की, तो ये दोनों ही ऐसे आयु वर्ग का समूह है जो युवा आयु वर्ग पर डिपेंड होता है, निर्भर होता है अपनी हर आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए। तो आ, कार्य का जो वितरण है, जब हम व्यावसायिक संरचना की बात कर रहे हैं तो कार्य का वितरण किया गया है, जिसके अंतर्गत हम देखेंगे, इस पर विस्तार से हम और आगे चर्चा करेंगे। लेकिन अभी हम इतना देख लेते हैं कि इन कार्यों को कार्य के आधार पर चार प्रकारों में वितरण क्लासिफाइड किया गया है। पहला है प्राथमिक कार्य, प्राइमरी, दूसरा सेकेंडरी या द्वितीयक कार्य, तीसरा टर्शरी या तृतीयक कार्य, और चौथा है आपका चतुर्थक कार्य। तो प्राथमिक कार्य के अंतर्गत हम ऐसे कार्यों को शामिल करते हैं जो प्रकृति से जुड़े हुए हैं। प्रकृति से जुड़े हुए हैं मतलब हाँ, चाहे वो आपकी कृषि हो गई, पशुपालन का कार्य हो गया, आ, या फिर खनन का कार्य हो गया, या फिर मछली पकड़ने का कार्य हो गया, ये सभी जो कार्य हैं वो आपके प्राथमिक कार्य के अंतर्गत आते हैं। तो मैं यहाँ पर फिर से रिपीट करना चाहूँगी कि इसके पहले जो हमने देखा था जनसंख्या की महत्वपूर्ण विशेषता, ग्रामीण नगरीय संगठन। तो इसमें हम क्या देखे थे कि जो ग्रामीण जनसंख्या है वो अधिकतर आपके इन्हीं प्राथमिक कार्यों में ही संलग्न रहती है, वहाँ की जो अधिकतर जनसंख्या होती है। और साथ ही साथ जब हम इसे शिक्षा से भी जोड़ देते हैं तो अधिकतर जहाँ पर शिक्षा का स्तर जो है वो कम होता है तो वहाँ की भी जनसंख्या जो है वो हमें अधिकतर इन्हीं कार्यों में ही लगी हुई मिलती है। फिर दूसरा है आपका द्वितीयक कार्य। या हम इसे द्वितीयक कार्य जो है वो आ, हम बात कर लेते हैं जैसे उद्योग या विनिर्माण से संबंधित। जैसे कि आप खाते हैं, आप कोई बिस्किट खा रहे हैं, है ना, या चिप्स खा रहे हैं, चॉकलेट्स खा रहे हैं, ये सब तो आप रोज़मर्रा की चीज़ में ये खाते होंगे। दूध का उपयोग करते हैं, दूध से बने हुए जितने भी खाद्य पदार्थ हैं उनका उपयोग करते हैं। आप नहाने के लिए साबुन का उपयोग करते हैं, सर्फ का उपयोग करते हैं। तो ये सब कहाँ से बनते हैं? इन सब के लिए आप शाला में जाते हैं तो लिखने के लिए पेंसिल का उपयोग करते हैं, पेपर का उपयोग करते हैं। तो आपको क्या लगता है, आपको वो कागज़ तो मिल रहा है, लेकिन वो कागज़ जो है वो किसी न किसी कच्चे माल से बना हुआ है, जैसे बांस से बना है। अब वो जंगल से या वन से तो मिल गया, वहाँ से फिर उसे कागज़ में बनाने के लिए किसी न किसी एक कारखाने में उसे वो रूप दिया गया होगा। जैसे आप चिप्स खा रहे हैं या बिस्किट खा रहे हैं, तो बिस्किट खा रहे हैं तो वो गेहूँ या मैदे से बनी हुई हैं, तो गेहूँ का उत्पादन तो किसी खेत में हो रहा है, लेकिन उस गेहूँ से फिर किसी न किसी कारखाने में उसे बिस्किट का रूप या कुकीज़ का रूप जो है वो दिया जा रहा है। तो ये जितनी भी आपकी दैनिक दिनचर्या की भी वस्तुएं आप उपयोग करते होंगे वो किसी न किसी विनिर्माण उद्योग में ही बनी हुई हैं। इसके बाद हम तीसरा देखते हैं तृतीयक कार्य। तृतीयक कार्य के अंतर्गत हम जितनी भी जो सेवाएं हैं और वाणिज्य की बात है उसको करते हैं, जिसके अंतर्गत जैसे आपका व्यापार हो गया, परिवहन हो गया और संचार की हम बात करें और जितनी भी अन्य सेवाएं हैं। जैसे आप कहीं दूर दराज के क्षेत्र में जा रहे हैं, आप ट्रेन से जा रहे हैं, आप सड़क मार्ग का इस्तेमाल कर रहे हैं, या जो आपकी दैनिक दिनचर्या या आपके जो भी उपयोग की चीज़ें हैं वो किसी न किसी परिवहन के साधन के माध्यम से उस कारखाने से आप तक पहुंच रही है। तो इसमें सेवाओं का जो है वो अहम रोल होता है।
तो ये सभी जो कार्य हैं ये आपके तृतीयक व्यवसाय के अंतर्गत आते हैं। फिर अंतिम है आपका चतुर्थक व्यवसाय। तो इस व्यवसाय के अंतर्गत जितने भी जो अनुसंधान हैं, रिसर्च जो किए जाते हैं, इसके साथ ही साथ जो सूचना प्रौद्योगिकी के संदर्भ में हम बात करते हैं, ये सभी आपके चतुर्थक व्यवसाय के अंतर्गत आते हैं। तो ये हो गई आपकी व्यावसायिक संरचना की बात। तो हमने देखा कि जनसंख्या संगठन के अंतर्गत जो उसकी अलग-अलग विशेषताएं हैं, फिर चाहे हम लिंग अनुपात की बात कर लें, आयु संरचना की बात की हमने, आयु लिंग पिरामिड की बात की, ग्रामीण नगरीय संगठन की, साक्षरता और व्यावसायिक संरचना की। तो व्यावसायिक संरचना के अंतर्गत आपको पूछा भी जा सकता है कि कार्यों का जो वितरण है वो किस आधार पर किया गया है या कितने प्रकार के कार्य हैं, शॉर्ट आंसर में आपसे पूछा जा सकता है। आ, या फिर कितने, किस आयु वर्ग की जो जनसंख्या है, एक नंबर के क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है कि किस आयु वर्ग को कार्यशील जनसंख्या के अंतर्गत रखा जाता है, या साक्षरता, भारत में साक्षर किसे कहा जाएगा, है ना, या साक्षरता को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं या उनका प्रभाव, साक्षरता का प्रभाव क्या-क्या है। तो इस तरह से आपको इस चैप्टर को तैयार करना है।